Hello everyone, welcome to OnlyIAS और स्वागत है आपका आज की प्रीलिम बूस्टर News डिस्कशन में। पहला सवाल आपके दिल में होगा कि ऋषभ सर कब आएंगे, तो वो कल से इसे कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए आज हम डिस्कस करते हैं आज के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। आज की NEWSPAPER को अगर आप देखो तो वहाँ पे राम मंदिर की बात हो, विजयादशमी की बात हो, तो पॉलिटिकल News काफ़ी ज़्यादा छाई रही है। आज के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे, जहां एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें पता लगती है वो है इंडियन इकोनॉमी के बारे में। स्टैंडर्ड एंड पुअर एक अमेरिकन कॉरपोरेशन है, काफ़ी प्रचलित है, और उसने ऐसा बताया है कि जो इंडिया की ग्रोथ रेट है उसे देखते हुए ऐसा लग रहा है कि 2030 तक इंडिया एशिया की सेकेंड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा। क्योंकि अगर आप देखें तो दुनिया में अभी चाइना है एशिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी, फिर जापान है और उसके बाद इंडिया है। तो 2030 तक जो इंडिया की ग्रोथ रेट है वो ऐसी रहेगी कि इंडिया की इकोनॉमी 7.3 ट्रिलियन डॉलर्स के ऊपर चली जाएगी, जिसकी वजह से इंडिया जापान से आगे निकल के दूसरे नंबर पर पहुंच जाएगा सबसे बड़ी इकोनॉमी होने के बारे में। अभी जो वर्ल्ड में है उसमें अगर आप देखें तो इंडिया ने हाल ही में रिसेंटली यूके को पीछे छोड़ा, फ्रांस को पीछे छोड़ा, अभी जर्मनी और जापान इंडिया से आगे हैं, तो उम्मीद है कि इंडिया उनको ओवरटेक करके भी आगे निकल जाएगा। ये क्यों कह रहा है एस एन पी? एस एन पी का कहने का कारण ये है कि इंडिया की जो ग्रोथ रेट है उसमें उनका मानना है कि इंडिया में जो एफ डी आई है वो बढ़ेगा, मैन्युफैक्चरिंग में पुश मिलेगी, और इंडिया की जो ग्रोथ रेट है वो 6.2 के आसपास जो एवरेज कर रही है वो आगे भी इसी रेट पे रहेगी। 7 प्लस के आसपास हम जाएंगे तो 7.8, 7.9 की जो ग्रोथ रेट रही है ये अगर ऐसी कंटिन्यू करती है तो इंडिया ग्लोबली और एशिया में दूसरी सबसे बड़ी इकॉनमी और ग्लोबली भी एक बड़े पावर हाउस की तरह उभर सकता है। याद रखिए इंडिया का टारगेट है 5 ट्रिलियन इकॉनमी बनने का। कब कब तक का टारगेट है इंडिया का 5 ट्रिलियन इकॉनमी बनाने का अपने आप को? अभी इंडिया की इकॉनमी की साइज़ क्या है मुझे ये बताइए। अभी अगर हम देखें ना तो नॉमिनल जो जीडीपी है वो डॉलर 3.75 ट्रिलियन के आसपास है। तो अगर आपसे पूछे अभी इंडिया की जीडीपी का साइज़ क्या है तो 3.75 ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी। इंडिया ने कब का टारगेट रखा है 5 ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी बनने का, ये बताइए मुझे। तो आपको News में पता ही होगा, काफ़ी ज़्यादा प्रचलित था कि इंडिया ने ये टारगेट रखा था कि 2025 तक इंडिया को 5 ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी बन जाना है साइज ग्रोथ को देखते हुए। और स्टैंडर्ड एंड पुअर का डेटा भी ये कहता है कि 2030 तक इंडिया 7.3 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगा। तो ये इंडिया के लिए एक अच्छी News है, इकॉनमी के लिए एक पॉजिटिव आउटलुक है। इसका मतलब एफडीआई भी इन ग्रोथ इंडिया में लगातार बढ़ती रहेंगी। अगला आर्टिकल बात करता है साइक्लोन हमोन के बारे में। हमने कल ही पढ़ा था किसके बारे में, साइक्लोन तेज के बारे में। तेज कहाँ आ रहा था तो अरेबियन सी में, और हमोन कहाँ आ रहा है, हमोन आ रहा है बे ऑफ बंगाल में। बे ऑफ बंगाल में ज़्यादा साइक्लोन्स क्यों आते हैं ये भी हमने कल जाना था, क्योंकि यहाँ पर एक फ्रेश वाटर बहुत आ रही है रिवर से, प्लस जो बे ऑफ बंगाल है वो आसपास सराउंडेड है लैंड मास से। अगर आप बे ऑफ बंगाल को देखो तो आसपास ज़मीनी इलाका है। हमने डिफ्रेंशिएट किया था अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल को पिछले वीडियो में भी, जहाँ पे हमें दिखा था कि हमोन जो है ये कहाँ आ रहा है, बे ऑफ बंगाल में। अब साइक्लोन कैसे बनते हैं? कहीं पर एरिया में एक लो प्रेशर क्रिएट होता है, गर्म समुद्र के ऊपर हवाएं ऊपर की तरफ जाती हैं तो वहाँ पर लो प्रेशर बनता है। जब कहीं पर लो प्रेशर बनता है तो आसपास की हवाएं इस खाली जगह को भरने के लिए आती हैं। जब आसपास की खाली हवाएं आ रही हैं और ये भी गर्म होकर ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं तो यहाँ पर चक्रवाती स्थिति बनती है। बीच वाला हिस्सा जो होता है वहाँ शांति होती है, उसे कहते हैं हम आई। ये हमने डिस्कस किया था पहले भी। ये साइक्लोन बनाने की बेसिक चीज़ें हैं। तो अभी जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है इसने कहा है हमोन अब काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग साइक्लोनिक स्टॉर्म बनता जा रहा है जो उड़ीसा, वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश को हिट करने वाला है। अब इसका नाम किसने रखा? तेज हमें पता है इंडिया ने नाम दिया था। हमोन नाम किसने दिया था? ईरान ने दिया था। हमोन का मतलब क्या है? हमोन मतलब एक पर्शियन वर्ड है जिसका मतलब होता है डेजर्ट के अंदर लेक जो होती है, इनलैंड लेक्स, उसकी बात करते हैं। डेजर्ट के अंदर छोटी मोटी लेक्स होती हैं वो, या फिर मार्शलैंड, उसे हमोन कहते हैं। देखिए ईरान के अलावा हमोन नाम की जगह जो चीज़ें हैं, लेक्स हैं, वो आपको बलूचिस्तान में भी देखने को मिलेंगी, अफगानिस्तान में भी देखने को मिलेंगी। तो हमोन का मतलब एक लेक को हम कहते हैं। और ये जो अभी साइक्लोन है कहाँ हो रहा है? बे ऑफ बंगाल। स्पेसिफिकली जो साइक्लोन्स उनके अलग अलग नाम होते हैं, टाइफून्स, हुरिकेन्स। टाइफून जैसे चाइना या जापान में आप इसे कहते हैं हुरिकेन, कैरेबियन या अटलांटिक ओशन में अगर आए तो उसे आप ये कह सकते हैं। और टॉर्नेडो जो सदर्न यूएसए में आते हैं उनको हम कह सकते हैं। विली विलीज ऑस्ट्रेलिया और ट्रॉपिकल साइक्लोन इंडियन ओशन में। अगर आप देखिए ना कि जो इसका नामिंग नेमिंग प्रोसेस है रोटेशनल बेसिस पे होता है, हमें पता है हर देश जो इस रीजन का इसको नाम देता है। 2022 में भी लगभग 169 नेम्स फॉरवर्ड किए गए थे। 13 कंट्रीज से 13 नाम लिए जाते हैं, उनको एक एक करके दिया जाता है इस एरियाज में जो भी आपके साइक्लोन्स आते हैं उसको, क्योंकि इंडियो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है वो एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है इस रीजन की, जो कि वार्निंग का और मॉनिटरिंग का काम करती है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल वो निभाती है, जो हमने तेज के टाइम में भी पढ़ा था। हमोन जैसे आपको पता चला, हमोन सबेरी, हमोन पुजाक, यानी ऐसी कई सारी इनलैंड लेक आपको देखने को मिलेगी। कहाँ पर? ईरान में, अफगानिस्तान में और कुछ कुछ बलूचिस्तान में भी जो पाकिस्तान का पार्ट है। इसलिए इनलैंड लेक को हम, जो डेजर्ट की इनलैंड लेक होती है उसको हम कहते हैं हमोन। तो उसी के तर्ज पे इस साइक्लोन का नाम हमोन रखा गया। तो हमून क्या है? एक साइक्लोन है। असल में हमून का मतलब क्या होता है, किसने नाम दिया ये हम समझ गए, कहाँ आ रहा है ये, ये भी आपको पता है, क्या रेलेवेंस है इसकी ये भी पता है, और साइक्लोन कैसे फॉर्म होता है, एक लो प्रेशर क्रिएट होता है, इसकी वजह से साइक्लोन फॉर्म होता है, ये भी आपको पता लग गया। अगला आर्टिकल देखते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है हारिमाओ शक्ति 2023 की। तो ये एक बायलैटरल ट्रेनिंग एक्सरसाइज है, किसके किसके बीच होती है? तो इंडिया और मलेशिया के बीच में। याद रखिए इंडिया और मलेशिया की आर्मी ये एक्सरसाइज करती है। इस बार कहाँ पर हुआ तो मेघालय के उमरोई कंटोनमेंट में। आमतौर पे अगर हमसे क्वेश्चन पूछा जाए तो हम मेघालय को लास्ट रैंक करेंगे, हमें नहीं लगता मेघालय में भी ऐसा हो सकता है। तो ये ट्रेनिंग मेघालय में हुई। ये एक मल्टी डोमेन ऑपरेशन था, इसमें अलग अलग लेवल पे हमने साथ में जॉइंट एक्सरसाइजेस की। अब देखिए, जब भी दो देशों के बीच में बायलैटरल एक्सरसाइज होती है, इसका मतलब उनके रिश्ते जो हैं वो वार्म है। और पिछले कुछ समय में, पिछले दो साल पहले अगर हम देखें तो इंडिया मलेशिया के संबंध बहुत प्रॉब्लम में पड़ गए थे, जब उनके प्राइम मिनिस्टर महातिर मोहम्मद ने महातिर मोहम्मद ने कई सारे कमेंट किए थे। किसके बारे में? तो कश्मीर के बारे में। और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ के मिलकर वो लगातार कश्मीर को मुद्दा बना रहे थे। इंडिया ने मलेशिया के खिलाफ आवाज़ भी काफ़ी स्ट्रांगली इसको ऑब्जेक्ट किया था। और यहाँ तक कि मलेशिया से इंडिया बहुत सारा जो पाम ऑयल इंपोर्ट करता था वो इंडिया ने मलेशिया की जगह इंडोनेशिया पर फोकस करना स्टार्ट कर दिया था। याद रखिए, इंडोनेशिया प्लस मलेशिया दुनिया के मेजर पाम एक्सपोर्टर्स हैं और इंडिया दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट पाम इंपोर्टर है। Second largest palm importer India है। जब इंडिया मलेशिया के बीच में विवाद हुआ था तब इंडिया ने मलेशिया की जगह इंडोनेशिया से पाम ऑयल खरीदना ज़्यादा प्रेफर कर दिया था और मलेशिया की इकोनॉमी को हिट लगने की संभावना बढ़ गई थी। जैसे ही वहाँ गवर्नमेंट बदली, संबंध थोड़े नॉर्मलाइज हुए और ये जो एक्सरसाइज होती है फिर दिखाती है कि भारत मलेशिया संबंध नॉर्मलाइज होते जा रहे हैं। मलेशिया अगेन एक हेट्रोजेनस कंट्री है, वहाँ पर इंडियन ओरिजिन के कई सारे लोग हैं, तो इसलिए इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है, आसियान की मेंबर है, तो इसीलिए मलेशिया का रेलेवेंस बहुत ज़्यादा है इस रीजन में। कुआलालंपुर नाम शहर का आपने सुना भी होगा, इंडियन मूवीज़ में भी काफ़ी फेमस है। तो यहाँ जो जॉइंट एक्सरसाइज हुई इसका नाम है हरिमाऊ शक्ति। इंडिया मलेशिया के बीच में बायलैटरल ट्रेनिंग एक्सरसाइज थी और आर्मी ने की कहा कि उमरोई कंटोनमेंट कहाँ है, मेघालय में है। और इसमें मलेशिया की फिफ्थ रॉयल बटालियन आई और इंडिया की राजपूत रेजिमेंट इसको रिप्रेजेंट कर रही थी। कहाँ की हम बात कर रहे हैं? मलेशिया की। पिछले बार ये कहाँ हुआ था? पुलाई में हुआ था। कहाँ? मलेशिया में। 120 पर्सनल बोथ साइड से आएंगे, इसमें आपके यूएवी, ड्रोन्स, हेलीकॉप्टर्स ये सारे आएंगे। इससे होता ये है कि दोनों आर्मी के बीच में अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है, कैपेसिटी बढ़ती है। अगर ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की बात हो वो भी यहाँ पर पॉइंट है focus, disaster relief, humanitarian assistance और चीज़ों को और ज़्यादा कैसे कोऑर्डिनेट किया जाए दोनों आर्मीज़ के बीच में, इस पर फोकस किया जाएगा। याद रखिए मलेशिया के साथ इंडिया ने एक एफटीए किया था, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट, क्योंकि आसियान का पार्ट ऑलरेडी है मलेशिया और इंडिया का आसियान के साथ एफटीए है, और क्योंकि आसियान का पार्ट है तो मलेशिया की लोकेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कहाँ है मलेशिया? यहाँ पर मलेशिया लोकेटेड है। और ये देखिए, ये है क्या, स्ट्रेट ऑफ मलक्का।
Strait of Malacca. Strait of Malacca बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चाइना के लिए बहुत बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव एरिया है। यानी कि अगर आपको चाइना जाना है ना, यहाँ चाइना का मैक्सिमम जो सामान है ना वो इसी रूट से आता है और यहीं से वो सामान लेके हर जगह जाते हैं। तो ये इसे चाइना का चाइना का कहते हैं मलक्का डायलमा, क्योंकि अराउंड 60 टू 70% जो चाइना का एनर्जी नीड्स हैं, जो उनकी ऑयल वो जो भेजते हैं, उनका मर्चेंडाइज जो एक्सपोर्ट करते हैं वो इसी रूट से जाता है। तो क्योंकि आपको पता है कि इंडिया के आसपास चाहे इंडोनेशिया हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे श्रीलंका हो, वो हर जगह एक स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स बना रहे हैं। ऐसे करके आपको दिखेगा इंडिया को घेरने की कोशिश है। तो उसके खिलाफ इंडिया का एक आयरन कर्टन है, इंडिया चाइना के खिलाफ भी एक वैसा क्रिएट कर रहा है। तो उसके लिए जो मलक्का एक बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन है। अगर इंडिया, क्योंकि यहाँ अंडमान निकोबार आइलैंड्स हैं, यहाँ पर इंडियन नेवी की बेस भी है, तो यहाँ इजीली इंडिया इसको चोक कर सकता है, इसको रोक सकता है अगर चाइना ज़रा बदमाशी करेगा तो। इसलिए मलक्का को लेकर हमेशा चाइना परेशान रहता है और वहाँ के आसपास की कंट्रीज इसलिए इंडिया के लिए बहुत रेलेवेंट है। इंडिया सिंगापुर और इंडोनेशिया के साथ एक स्ट्रॉन्ग डिफेंस पार्टनरशिप रखता है और पास में ही मलेशिया है, इसलिए मलेशिया के साथ भी इंडिया स्ट्रॉन्ग रिलेशंस बिल्ड करना चाहता है for the sake of defence and security. ठीक है, प्लस मलेशिया में इंडियन डायस्पोरा के बहुत से लोग रहते हैं, आसियान का पार्ट है और एक अच्छी इकोनॉमी है, तो इंडिया यहाँ पर और एक्सपोर्ट ओरिएंटेशन चाहता है, ग्रोथ की संभावना चाहता है, इसलिए मलेशिया एक बहुत रेलेवेंट फैक्टर बन जाता है आसियान में इंडिया के लिए। ऑलरेडी इंडिया आसियान में अभी वियतनाम, कंबोडिया, लाओस, म्यांमार इनमें फोकस कर रहा है, क्योंकि यहाँ से इंडिया लैंड रूट बना रहा है, ट्राइलेटरल हाईवे बनाया इंडिया ने, India Myanmar Thailand trilateral highway, यानी इंडिया से आप थाईलैंड तक जा सकते हैं, Delhi से आप थाईलैंड तक, बैंकॉक तक बाय रोड जा पाएँ, इसकी तैयारियां लगभग पूरी हैं। इसीलिए आसियान में कितने मेंबर्स हैं, मेरा सवाल आपसे पहले ये होगा, दस मेंबर्स हैं। ये सारी टेन कंट्रीज है जो आसियान की पार्ट है। Association for South East Asian Asian Nations, ये एक मेजर ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रुप है जो बहुत ज़्यादा ट्रेड करता है, इंडिया के साथ एफटीए है और इंडिया लगातार एंगेज करना चाहता है इस ग्रुप के साथ, तो इसलिए हर मेंबर यहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है। स्पेसिफिकली मलेशिया ऐसा मेंबर जो बहुत ज़्यादा पावरफुल भी है विद इन आसियान। ये हो गई आसियान की बात। अब आप इसमें भूल तो नहीं गए जॉइंट एक्सरसाइज का नाम क्या था, क्या नाम था जॉइंट एक्सरसाइज का, मुझे बताइए। कैसी शक्ति? हरिमाऊ शक्ति। हरिमाऊ शक्ति किसके बीच में होता है जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज? इंडिया और मलेशिया के बीच में। ठीक है, तो हमने समझा कुछ एक बेसिक जो पॉलिटिक्स थी इनके पीछे, वो ये चीज़ें याद रखिए क्योंकि आपको एग्जाम में अक्सर पूछे जा सकते हैं, आप इसे टॉपिक को रिवाइज कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन था आईटीबीपी रेजिंग डे। 24 अक्टूबर को जो इंडियन तिब्बतन बॉर्डर पुलिस है उसका रेजिंग डे मनाया गया, इसी दिन इसको स्थापित किया गया था और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी इसको बधाइयाँ दी। तो ये आईटीबीपी बनाया गया था 1962 में, क्यों? क्योंकि जब इंडिया चाइना वॉर हुई थी तो ऐसा लगा था कि इंडिया को रिक्वायरमेंट है हाई एल्टीट्यूड यानी ऊंची जगहों पर अच्छे से जो गार्ड कर पाए उसके लिए एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी, मान लीजिए बीएसएफ है या एसएसबी है, सीमा सुरक्षा बल, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ये लोग असल में कहाँ काम करते हैं? ये जो प्लेन इलाके हैं वहाँ के बॉर्डर्स को डिप्लॉय होते हैं। तो बहुत ज़रूरी था कि इंडिया एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी बनाए जो कि हायर एल्टीट्यूड पहाड़ियों पर आकर गार्ड कर सके इंडिया के सीमाओं को। उसके लिए काराकोरम पास या लद्दाख हो गया, वो जो रीजन चाइना के पास है, अरुणाचल का भी या सियाचिन का भी, उस रीजन के आसपास अगर आपको कोई एक फोर्स चाहिए जो उसको वहाँ पर गार्ड करे तो वो काम करती है ITBP, Indo Tibetan border police force. याद रखिए इंडिया का बॉर्डर चाइना से नहीं तिब्बत से लगता है। तिब्बत पे चाइना ने कब्जा कर लिया, वरना इंडिया का बॉर्डर चाइना से लगता नहीं था उस रीजन में। तो इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस का काम यही है कि 18,000 फीट से भी ऊंचाई पर जाकर जहाँ पर टेम्परेचर माइनस चालीस डिग्री तक पहुँच जाता है, वहाँ पर इंडिया के बॉर्डर्स को गार्ड करते हैं और इंडिया का जो सबसे बड़ा एनिमी है चाइना, उसके साथ उससे इंडिया को सेफ रखते हैं। तो रिसेंटली क्या हुआ, जब इंडिया में नक्सलाई नक्सलिज्म बढ़ा और इंटरनल दिक्कतें भी बढ़ी थी, तब आईटीबीपी को वहाँ भी पोस्ट किया गया था। तो इंपॉर्टेंट पैरामिलिट्री फोर्स है। याद रखिए ITBP is not part of military, it's a paramilitary force, यानी पुलिस फोर्स की तरह होती है। तो आईटीबीपी पहले पूरी तरह से सीआरपीएफ के अंदर आती थी, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, लेकिन बाद में 1992 में पार्लियामेंट ने खुद से एक आईटीबीपीएफ एक्ट बना दिया और नए रूल्स बनाए गए आईटीबीपी के लिए एज अ सेपरेट फोर्सेस। इनका मोटो क्या है? इनका मोटो है शौर्य, दृढ़ता, कर्म और निष्ठा, यानी वैलो, डिटर्मिनेशन और डिवोशन टू ड्यूटी, जो ऑब्वियसली करते हैं जिन पहाड़ों की ऊंचाइयों पर ये खड़े रहते हैं। किस मंत्रालय के अंदर आती है? देखिए प्राइमरी जो डिफरेंस होता है ना मिलिट्री और नॉन मिलिट्री फोर्सेस में, हम कह रहे हैं ना पुलिस फोर्स या पैरामिलिट्री फोर्स है, इसका बिगेस्ट एग्जाम्पल होता है कौन सी मिनिस्ट्री उनको देखती है। अगर आप डिफेंस की बात करें तो मुख्य रूप से उनका जो इंटरेक्शन होता है वो डिफेंस मिनिस्ट्री के साथ होता है। जो पैरामिलिट्री फोर्स है जैसे सीएपीएफ हो गई, सीआरपीएफ हो गई, आईटीबीपी हो गई, इनकी नोडल मिनिस्ट्री होती है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। तो वो इनको डिप्लॉय कर सकते हैं अगर कहीं पर इंटरनल टेंशन हुई तो, अगर Delhi में कुछ हो रहा है या मुंबई में कुछ हो रहा है तो वहाँ भी डिप्लॉयमेंट हो सकती है। तो इंडिया की one of the central arm police forces है इंडिया की, कौन? आईटीबीपी। इसके अलावा कितनी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज हैं? अगर मैं आपको हिंट दूं तो ऑलमोस्ट सेवन फोर्सेज है। मुझे बता सकते हैं क्या क्या नाम है इनके? एक तो हमने अभी डिस्कस किया आईटीबीपी, एक एसएसबी, ठीक है, CRPF, central reserve police force, CISF, CISF क्या होता है? Central industrial reserve security force, plus border security force, sixth national security guard. आप मुझे बताइए सेवन्थ कौन सी फोर्स होती है? आमतौर पे हमें ये नाम लगता है कि मिलिट्री आर्मी का पार्ट है, लेकिन वो भी सेंट्रल रिजर्व फोर्सेस के पार्ट है, यानी असम राइफल्स। ये चार ऐसी विंग्स हैं जो असल में सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस के अंतर्गत आती है, यानी इनकी नोडल मिनिस्ट्री कौन है? होम मिनिस्ट्री। याद रखिए सात फोर्सेस हैं जो पैरामिलिट्री फोर्सेस के अंदर आती हैं, ना कि एज अ आर्मी यूनिट, ठीक है। असम राइफल भी इसका पार्ट है, एनएसजी भी इसका पार्ट है। ये सब असल में बॉर्डर और ये हो गई सिक्योरिटी जो इंडस्ट्री करती है वो, तो हम समझ गए सारी चीज़ें। अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ, यानी घोस्ट की तरफ। घोस्ट यानी भूत और घोस्ट पार्टिकल की हम बात करेंगे। चाइना एक बहुत बड़ा टेलीस्कोप बना रहा है, दुनिया का one of the largest telescope बनेगा ये, जो कि न्यूट्रिनोज के ऊपर काम करेगा। न्यूट्रिनोज को घोस्ट पार्टिकल्स भी कहते हैं। देखिए आमतौर पे हमें पता है कि हम बचपन में पढ़ते हैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, यानी एनर्जी ना ही क्रिएट होती है ना ही डिस्ट्रॉय होती है, वो बस फॉर्म चेंज करती है। उसको समझने के लिए ना कि कन्वर्ट होता किसमें है भाई, किस चीज़ में तो कन्वर्ट होता होगा, उसको समझने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्टिकल है न्यूट्रिनोज। न्यूट्रिनोज एक घोस्ट आर्टिकल पार्टिकल भी कहलाता है क्योंकि एक सब एटॉमिक पार्टिकल है। जैसे आपका प्रोटॉन न्यूट्रॉन होता है तो सब एटॉमिक यानी एटम के साइज से भी छोटा पार्टिकल है जिसे हम न्यूट्रिनो कहते हैं। न्यूट्रिनो को घोस्ट आर्टिकल इसलिए कहते हैं कि घोस्ट की एक खासियत होती है, भूत ना हमें दिखाई देते हैं ना हम उनको वेट कर पाते हैं। ठीक उसी तरह ये जो पार्टिकल है ना ही इसमें कोई चार्ज होता है, ना ही पॉजिटिवली चार्ज या नेगेटिव चार्ज, कोई चार्ज नहीं है, और ये लगभग मासलेस होता है, इसका बिल्कुल भी मास नहीं होता, और ये किसी भी चीज़ के साथ इंटरेक्ट नहीं करते। तो इसलिए एक बहुत ही अजीबो गरीब इसे स्ट्रेंज आर्टिकल भी कहते हैं, स्ट्रेंज पार्टिकल भी कहते हैं। और कहानी ये कि हर चीज़ से असल में न्यूट्रिनोज निकलते रहते हैं। अगर आप सूरज की तरफ हाथ करेंगे तो अराउंड बिलियंस ऑफ न्यूट्रिनोज आपके हाथ से टकराएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि इतने बहुत ही बेसिक होते हैं, कोई चार्ज भी नहीं होता। और अगर आप केले के छिलके को निकालें तो उससे भी न्यूट्रिनोज निकलते हैं, और जब स्टार बिल्ड होते हैं उनसे भी न्यूट्रिनोज निकलते हैं। तो इसलिए न्यूट्रिनो एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी है जिससे हमें पता लगेगा यूनिवर्स की फॉर्मेशन के बारे में कैसे बिल्ड हो रहा है ये। तो इसके लिए चाइना एक इंपॉर्टेंट टेलीस्कोप बना रहा है जो न्यूट्रिनोज को डिटेक्ट करेगा। इससे पहले एक हमारा आइस क्यूब न्यूट्रिनो टेलीस्कोप जो है अंटार्कटिका में काम करता है, क्योंकि न्यूट्रिनोज जब आइस से टकराते हैं तो वो एक लाइट इमिट करते हैं। तो इसलिए अंटार्कटिका में ऑलरेडी एक बहुत पहले से एक लैब है जिसके ऊपर काम करती है, अब चाइना बिल्ड कर रहा है एक, तो इसलिए बहुत रेलेवेंट है ये। और ये याद रखिए इसमें कोई चार्ज नहीं रहता, तो आपकी बॉडी से भी हंड्रेड ट्रिलियन न्यूट्रिनो पास करते हैं हर एक सेकेंड, यानी इतने ज़्यादा न्यूट्रिनो अंतरिक्ष में है, हमारे आसपास हैं, लेकिन उनका कोई वेट नहीं है, they are weightless and that's why they are difficult to measure, difficult to observe. उसको ऑब्जर्व करने के लिए एक विशेष आपको जगह चाहिए जहां आप उसको पहले डिटेक्ट कर पाएँ और फिर स्टडी कर पाएँ। इसीलिए हम वो एरिया ढूंढते हैं जहां हम ये समझें कि भाई न्यूट्रिनो किस चीज़ से टकराए, ताकि कुछ हमें पता तो चले कि न्यूट्रिनो कैसे, क्या इसकी प्रॉपर्टीज़ है, किस तरह काम करता है। तो कहा जाता है नॉर्मली न्यूट्रिनो जो है वो केवल ग्रेविटी से इंटरेक्ट करते हैं, इसलिए ग्रेविटी से न्यूट्रिनो का जो इंटरेक्शन है वो पढ़ने के लिए हमें बेहतर टेलीस्कोप चाहिए। इसमें भी अलग अलग फ्लेवर्स, मास होते हैं, एनर्जी होती है छोटे छोटे, लेकिन इनको स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट है। चार्जलेस बॉडीज़ हैं, बहुत स्मॉल होती है, सब एटॉमिक है, इसलिए इसको स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमें बहुत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराएगी ऑरिजिन ऑफ यूनिवर्स के बारे में, एनर्जी कंजर्वेशन के बारे में और जैसे यूनिवर्स वर्क करता है इसके बारे में। जैसे हम स्पेस एक्सप्लोरेशन करेंगे, अंतरिक्ष में जाएंगे तो वहाँ भी न्यूट्रिनोज होंगे। तो अगर हमें ब्लैक होल को स्टडी करना है या जो हमें इंटरस्टेलर मूवमेंट करनी है, यानी एक ग्रह से दूसरे ग्रह तक जाना है और गति के साथ, तो वहाँ पर ऐसी पार्टिकल्स की स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्यूचर को अनलॉक करने के लिए। चाइना एक बड़ा ये टेलीस्कोप भी बना रहा है। इससे पहले इंडिया भी लगातार न्यूज़ में था, जहाँ इंडिया भी एक ऑब्जर्वेटरी बनाना चाहता था टू स्टडी न्यूट्रिनोज। इसके लिए इंडिया ने तमिलनाडु में ये शुरू किया था कि भाई हम एक neutrino observation centre specially build करेंगे जो ज़मीन से डेढ़ सौ किलोमीटर नीचे होगा, ताकि हम बेहतर तरीके से न्यूट्रिनोज को पढ़ सकें। और तीन तरह के न्यूट्रिनोज हमें नॉर्मली पता होते हैं, इलेक्ट्रॉन, म्यूऑन और टाउ। इन तीनों को पढ़ने की बात की गई थी, लेकिन अभी तक ये खताई में पड़ा हुआ प्रोजेक्ट आगे नहीं बढ़ पा रहा। बहुत पहले इसके ऊपर काम हो रहा था, जब ए पी जे अब्दुल कलाम थे तो उसी टाइम में इसके ऊपर बातें चल रही थी, उन्होंने इसके ऊपर एक लेख भी लिखा था, लेकिन ये अभी तक उतने हद से ऑपरेशनल नहीं हो पाया क्योंकि एनवायरमेंटल क्लियरेंसेस का इशू इसके बारे में है। चाइना जब किसको लेके आगे बढ़ रहा है, इंडिया ने हालांकि पहले पहल कर दी थी लेकिन वो ऑब्जेक्टिवली एग्जीक्यूट नहीं हो पाया। ठीक है, अगला टॉपिक है श्रीलंका के बारे में। श्रीलंका ने फ्री वीज़ा ऑफर करना शुरू कर दिया इंडिया को और इसके अलावा छः और कंट्रीज़ को, India, China, Russia, Malaysia, Japan, Indonesia, Thailand को पाँच महीने तक अगर आप चाहें तो आप श्रीलंका जा सकते हैं बिना किसी वीज़ा के। ये कोशिश क्यों है श्रीलंका की? श्रीलंका ने ऐसा इसलिए कहा है कि उनका पाँच मिलियन टूरिस्ट 2026 तक हिट करने का टारगेट है और the largest number of tourist go to Sri Lanka from India. वो क्या दिखाता है कि इंडिया कल्च श्रीलंका का कल्चरल इम्पैक्ट कितना ज़्यादा है। तो कोविड नाइन्टीन के बाद लगातार श्रीलंका की इकोनॉमी की हालत ख़राब हो गई, उनके पास ना फॉरेन एक्सचेंज रहा, ना ही कुछ खरीदने की कैपेसिटी, और टूरिज़्म भी लगातार हिट कर गया था। इसीलिए फिर से वो टूरिज़्म पे पुश करना चाहते हैं। दो हज़ार तेईस में एक मिलियन अराइवल हुए थे सितंबर में, तो वो चाह रहे हैं कि हम डेढ़ मिलियन पर मंथ कर पाएँ अगर अराइवल्स, तो हमारे लिए बहुत अच्छा होगा। इसलिए इंडिया, रशिया जो उनके प्राइमरी लोग जहाँ से शिफ्ट करते हैं उनके साथ वो और ज़्यादा टूरिस्ट बुलाना चाह रहे हैं। श्रीलंका के साथ इंडिया के दो इंपॉर्टेंट टूरिस्ट सर्किट अटैच्ड हैं, यानी एक तो आपका रामायण सर्किट, जो टूरिस्ट सर्किट है कि अगर आप जो भी रामायण से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट स्थल हैं वहाँ जाना चाहते हैं तो उसमें श्रीलंका एक बहुत इंपॉर्टेंट सब पार्ट है। इससे inter India Sri Lanka movement of tourist भी होगा, प्लस कल्चरल एक्सचेंजेस भी होंगे, प्लस इन दोनों देशों के लिए बेनिफिशियल होगा। इसके अलावा बुद्धिस्ट सर्किट का भी पार्ट है ये।
तो इसलिए इंडिया और श्रीलंका के बीच में बहुत स्कोप है ग्रोथ और टूरिज्म का, और एक अच्छी पहल है श्रीलंका के द्वारा ये। तो अगर आप देखें श्रीलंका की ज्योग्राफी, ये रहा पाक बे, यहाँ पम्मम आइलैंड्स है, ऊपर जाफना नदन नदन श्रीलंका, यहाँ पर पहले एलटीटी का कब्जा हुआ करता था, ये सदर्न श्रीलंका है, यहाँ आपका गॉल है, ये कोलंबो है जो बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है इस रीजन का। नीचे यहाँ कहीं हम्बनटोटा है इस रीजन में, हम्बनटोटा जो एक ऐसा पोर्ट है जहाँ पर अभी लगभग चाइना कब्जा करके बैठा हुआ है, सौ साल निन्यानवे साल की लीज पे उन्होंने एक पोर्ट लिया हुआ है, तो जो इंडिया के लिए खतरे की घंटी बना हुआ है, क्योंकि यहाँ से चाइना इंडिया इंडियन ओशन में जो भी होगा उसको देख सकेगा, चेक कर पाएगा। चाइना जो डेट ट्रैप में फंस गया था, श्रीलंका श्रीलंका चाइना के डेट ट्रैप में फंस गया था और वहाँ पर उन्होंने इस पोर्ट पे लगभग कब्जा जमा लिया है। ये बेसिक ज्योग्राफी जो हमने पहले भी पढ़ी है, लेकिन अभी का मुद्दा था फ्री वीज़ा के बारे में। अगला आर्टिकल हम डिस्कस करें तो ये भी इंडिया के पड़ोसी के बारे में, भूटान। और भूटान और चाइना ने अपनी twenty fifth round of boundary tag talks की है। याद रखिए इससे पहले जो लास्ट राउंड हुआ था 2016 में हुआ था, और इन दोनों देशों ने कहा है कि वो जल्द ही अपनी बाउंड्रीज को सेटल कर लेंगे। अब देखो चाइना ने इंडिया के साथ बाउंड्री सेटल नहीं की, लेकिन भूटान के साथ बाउंड्री सेटल करने को बहुत तैयार है। अब भूटान के फॉरेन मिनिस्टर तांडी दोर्जी और चाइना के वेंग यी बीजिंग में मिले, जहां पर उन्होंने बोला हमें इसको सेटल करना है। अब देखिए खास बात यह कि भूटान इंडिया का एक क्लोज फ्रेंड है और इस रीजन में इकलौती ऐसी कंट्री है जिसने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, जो चाइना का प्रोजेक्ट है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, जिसके तहत दुनिया भर में उन्होंने रोड बिल्ड किए हैं, पोर्ट्स बिल्ड किए हैं और दुनिया भर में जाल बिछा रहे हैं नेटवर्क का, जिसके तहत कई सारे देश उनके डेट ट्रैप, कर्ज के जाल में फंस चुके हैं, जैसे श्रीलंका, पाकिस्तान, कंबोडिया। लेकिन श्रीलंका जैसे इसमें फंसा तो चांसेस थे भूटान भी फंस जाए, लेकिन बीआरआई में दो ही कंट्रीज ने इस आसपास ज्वाइन नहीं किया, इंडिया और भूटान, क्योंकि इंडिया को पता है कि बीआरआई का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है CPEC, China Pakistan economic corridor, जो ग्वादर को काशगर से जोड़ता है और ये गुजरता है पीओके से। इसलिए इंडिया ने कहा कि हम बीआरआई को नहीं मानेंगे क्योंकि हमारी सोवरेनिटी का ये हनन करता है। इसी को देखते हुए भूटान ने भी बीआरआई को ज्वाइन नहीं किया है और भूटान और चाइना के बीच में नॉर्मल डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी नहीं है, उनकी एम्बेसी नहीं है भूटान में चाइना की। इसीलिए क्यों नहीं है भाई, क्योंकि इंडिया के जब चाइना के साथ विवाद है और प्लस भूटान के कुछ एरियाज पे चाइना भी कब्जा करने की कोशिशें लगातार करता रहा है। कुछ समय पहले डोकलाम का विवाद आपको याद होगा, जहां पर एक ट्राई जंक्शन इंडिया, भूटान और चाइना के बॉर्डर के पास एक जगह पर अचानक से चाइना ने काम स्टार्ट कर दिया था और भूटान की एक ज़मीन पर कब्जा जमाने की स्थिति में आ चुके थे, जहां इंडियन आर्मी ने फिर जाके उसको रोका था। युद्ध की स्थिति तो नहीं आई पर टेंशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। ये सब देखते हुए भूटान का अचानक से चाइना के करीब जाना इंडिया के लिए सर का दर्द बन सकता है। और ये जो कोशिशें हैं लगातार कि भाई उन्होंने कहा है कि भूटान को चाइना के साथ संबंध बिल्ड करना चाहिए और डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टैब्लिश करने चाहिए। पहले क्या था 2007 से पहले कि भूटान के कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 2 हुआ करता था, जिसके तहत उनका डिफेंस कंप्लीटली इंडिया के हाथ में था। वो किसी से वेपन्स खरीदेंगे तो इंडिया से पूछ के खरीदेंगे, कुछ करेंगे तो इंडिया को जानकारी देके करेंगे। उसमें बदलाव किए गए।
लेकिन वो इसलिए किए गए ताकि उनको थोड़ी फ्रीडम मिल सके। लेकिन तब भी भूटान ने हमेशा इंडियन सेंसिबिलिटीज़ को रिस्पेक्ट किया है। अब जो ये लगातार बातें हो रही हैं भूटान और चाइना के और चाइना के बीच में, इससे डर ये है कि इनको एक स्वैप अग्रीमेंट बहुत पहले ऑफर किया गया था। स्वैप एग्रीमेंट क्या था कि जो नॉर्थ का इलाका है वो आप ले लो जहाँ पे विवाद है, और वेस्ट का एरिया हमें दे दो, यानी ये इलाके में आपको जो, क्योंकि चाइना के साथ इनके जो विवाद है वहाँ इनका कहना है कि भाई आप ये वाले इलाके ले लो, कोई दिक्कत नहीं हमें, लेकिन ये वाला हिस्सा जो है ना वो हमें दे दो, डोकलाम वाला रीजन। क्यों भाई? क्योंकि ये इंडिया के एक बड़े इंपॉर्टेंट लोकेशन के पास है, चिकन कॉरिडोर, यानी ये जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर है इंडिया का, ये सिलीगुड़ी कॉरिडोर यहाँ के पास ही रीजन है। तो यहाँ पर अगर चाइना का दबदबा बढ़ता है इस रीजन में तो वो काफ़ी ईजिली, यहाँ सोलह किलोमीटर का ही डिस्टेंस है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, कोई भी आर्मी एक सौ लोग भी आके बॉर्डर को यहाँ पे जाम कर सकते हैं। तो इसलिए बहुत सेंसिटिव है इंडिया की सिक्योरिटी के लिए रीजन, इसलिए कहा जाता है कि हमेशा ही ऑफर करते हैं कि ज़मीन स्वैप कर लो, ये वाला हिस्सा हम ले लेते हैं, ये वाला आपका जो है वहाँ पे सारे विवाद खत्म करते हैं। लेकिन पहले याद करिए भूटान और चाइना के बीच में विवाद कहाँ कहाँ पर हुआ था। उन्होंने अचानक से सैक्टंग का रीजन है इस पर क्लेम ठोक दिया था कि भाई ये हमारा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है सैक्टंग की, इसको world wide economic fund W W F ने सॉरी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने एक फंड देने की बात की थी, लेकिन इन्होंने कहा था ये तो भाई हमारी सेंचुरी है, तो ये नेपाल की, ये भूटान की है ही नहीं, इस पर दावा ठोक दिया था। प्लस इस रीजन में जो मिंजुमा वैली है, बायू वैली है, वहाँ पर क्लेम ठोका हुआ है। फिर यहाँ इधर डोकलाम के आसपास भी विवाद है। तो लगातार विवाद और प्रेशराइज भूटान को चाइना कहा जाता है इसलिए करता है कि भूटान इंडिया से दूर चला जाए और चाइना के करीब चला जाए। तो उनको हमेशा लैंड स्वैप की बात की गई है कि भाई बाकी जगह हम आपके साथ एडजस्ट कर लेंगे, आप क्या करो हमें नॉर्दर्न एरियाज पे या वेस्टर्न एरियाज पे इधर का कंट्रोल दे दो, ताकि उससे उनको जो चिकन नेक है, सिलीगुड़ी कॉरिडोर है, वहाँ पर और चाइना के पास कैपेसिटी बढ़ जाए। अगर कोई दिक्कत भविष्य में होती है तो भाई वो पूरे नॉर्थ ईस्ट को कट कर दे वहाँ से। तो जैसे हमने देखा मलक्का के पास इंडिया और कैपेसिटी ग्रो करना चाहता है ताकि इंडिया मलक्का से अगर कभी युद्ध की स्थिति आए तो चाइना के सप्लाईज को कट कर सके, उनकी इकोनॉमी को बिल्कुल ख़त्म कर सके या रोक सके। उसी तरह चाइना चाहता है कि वो यहाँ पर कब्जा कर ले, क्योंकि अगर मौका कभी आया तो वो पूरे नॉर्थ ईस्ट को काट के अलग कर दे। इसलिए इंडिया के लिए बहुत सेंसिटिव है कि भूटान यहाँ पर चाइना के साथ ना जाए। और अचानक से ये बाउंड्री लेवल टॉक जो हो रही है भूटान चाइना की, इससे इंडिया के लिए सरदर्द बढ़ गया है। और लगातार देखा जा रहा है कि जब डोकलाम का विवाद भी 2017 में हुआ था, उस टाइम भी भूटान ने बिल्कुल खुल के ऐसे चाइना के खिलाफ कोई स्टेटमेंट नहीं दी थी, डर डर के दे रहे थे वो। ये सब ध्यान में रखते हुए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिया ध्यान रखे जो हो रहा है भूटान चाइना के बीच में, कहीं वो इंडिया के संबंधों को नुकसान ना पहुंचा दे। तो ये थे आज के आर्टिकल। अब मुझे आप बताइए कि क्या बीआरआई का पार्ट है नेपाल, यस और नो? आप मुझे बताइए क्या श्रीलंका ने पाकिस्तान को भी वीज़ा फ्री एंट्री दी है अपने देश में?
आई होप आपको पता है कि नहीं, नहीं दी है। और प्लस बीआरआई में नेपाल पार्ट है, केवल भूटान और इंडिया इस रीजन में जिन्होंने बीआरआई में पार्ट नहीं लिया है। तो ये था आज का आर्टिकल। आई होप आपको अच्छा लगा। और देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching only IAS। और आप इस क्यूआर कोड के थ्रू और इस नाम के थ्रू टेलीग्राम पे हमारे चैनल पे जाके सारे पीडीएफ और डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड कर सकते हैं free of cost. Thank you and have a nice day.